आप देख रहे हैं News24, मैं हूं Manak Gupta। मेरे साथ आप स्क्रीन पर देख रहे हैं Partap Singh Bajwa को, जो कि पंजाब की विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष हैं। था दो बार के सांसद, चार बार के विधायक, नेता प्रतिपक्ष, और जैसा मैंने कहा पंजाब में Congress का जाना माना चेहरा। इतनी बड़ी जिम्मेदारी आपके कंधों पर है बाजवा जी, चुनाव की तैयारी कैसी चल रही है?
Thank you, thank you जी। बिल्कुल ठीक है जी, बहुत मेहरबानी है। और पंजाब के लोग इस दफ़ा पिछली पार्लियामेंट इलेक्शंस की तरह ही एक डिसाइसिव मैंडेट जो है वो देंगे, और ये डिसाइसिव मैंडेट जो है ये सेंटर की गवर्नमेंट के अगेंस्ट होगा, ये मैं आपको ये यकीन दिलवा सकता हूँ।
अगर डिसाइसिव मैंडेट सेंटर की गवर्नमेंट के अगेंस्ट होगा तो वो वोट आपको क्यों पड़ेगा, aam aadmi party को क्यों नहीं पड़ेगा?
हाँ जी, देखिए उनको पता है इंडिया ब्लॉक को Congress लीड कर रहा है, जिसने या तो वोट देंगे वो एनडीए को, अगर एनडीए को मिलेगा मोदी साहब को, अगर मोदी साहब को जिसने अपोज करना है वो इंडिया ब्लॉक के हेड जो है Congress उसको मिलेगा। आपने दिल्ली में भी देखा है पिछली दफ़ा पार्लियामेंट में इंस्पाइट के वो 63 सीट्स आउट ऑफ 67 जीत चुके थे, मगर 7 पार्लियामेंट में से नंबर 2 में Congress रही। और पिछली दफ़ा भी नेशनल पोल में ये सारी वोट जो है Congress को आएगी, because they are not a national player. ये जो आप है it is confined to just a couple of seats. हाँ जी,
कपल ऑफ सीट्स मतलब आप कह रहे हैं पंजाब में aam आदमी पार्टी सिर्फ दो सीटों पर सीमित है।
तो ये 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 मैं आपको बिल्कुल क्लियर, हाँ जी, एक ही पर है ऑलरेडी, एक पर ही है जी। नहीं, they have just one at the present moment, AAP has just one. Last parliament में भी इनके पास एक ही था जी, अब भी इनके पास एक ही है, और इससे पहले भी यही रिजल्ट रहे हैं। सो इसलिए जो मैं आपको बताना चाहता हूं, पंजाब के लोग, देखो एक और है, इनका जो यूफोरिया था वो ख़त्म हो चुका है। ये एबरेशन थे, एक दफ़ा लोगों ने वोट डालकर देख लिया है कि ना इनमें कैपेसिटी है टू रूल, ना इनमें कैपेबिलिटी है, ना इनमें एक्सपीरियंस है, ना इनमें कोई दूरंदेश है। और विशेष तौर ये जो चीफ मिनिस्टर है, ये केजरीवाल साहब के बजाय सेंटर जो आपकी गवर्नमेंट है, ये डिक्टेट तो उन पर चल रहा है जी। Bhagwant Mann is not taking directions from Kejriwal, he is taking directions from the central government, and whatever is happening in Punjab is all happening against the interest of Punjab. ना किसानों की सुनवाई, ना जवानों की किसाई, ना खेत मजदूरों की सुनवाई है इधर, हमारे बॉर्डर बंद कर कर रखे हुए हैं पिछले दस साल से। आप देखिए जितने प्रफुल्लित सूबे हैं सभी के पोर्ट्स एक ही नहीं, कई कई नए पोर्ट्स बन रहे हैं, एयरपोर्ट्स बन रहे हैं। पंजाब को क्या दिया है सेंटर ने? हमारा एक इंटरनेट, एक हमारा रूट है जो ट्रेडिशनली सेंट्रल एशिया से खुला रहता था ट्रेड के लिए, Attari border, they have closed it, पिछले दस साल से बंद है। और इसी वजह से पंजाब की इंडस्ट्री मूव आउट कर रही है। हमारे किसानों किसानों के साथ जो minimum support price doctor Swaminathan का इन्होंने कहा था कि उस फॉर्मूले पर हम एसपी हम एमएसपी लीगलाइज करेंगे, बिल्कुल नहीं कर रहे। और ये देखिए मोदी साहब ने जो काले कानून वापस लिए उनकी नोटिफिकेशन नहीं की, उनको बस सस्पेंड रखा।
हम्म बाजवा जी, लेकिन बाजवा जी आप भी जानते हैं बीजेपी और अकाली दल के गठबंधन की चर्चा चल रही है, त्रिकोणीय मुकाबला होगा, ट्रायंगुलर फाइट होगी, तीन पार्टियों तीन गठबंधनों के बीच होगी।
हम अच्छा एक आप मेरी मे, मेरी मे, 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 मेरी एक बात आप सुन लीजिए, मे, मेरी बात सुन लीजिए।
बताइए, और आप कह रहे हैं कि हम जीतेंगे सारी सीट।
पिछली दफा भी यही थे, अकाली दल और बीजेपी इकट्ठे थे पिछली पोल में, कितनी सीट आई इनको, अब भी इकट्ठे हो जाएं। और एक आपको मैं बताऊं बात जी, अगर हम आपसे इकट्ठे हो जाते हमारी आइडेंटिटी खत्म हो जाती Congress की। अब अकाली दल बीजेपी से साथ चला जाएगा, अकाली दल नस्ते नबूद हो जाएगा, इनकी होंद खत्म हो जाएगी। कोई मिनॉरिटीज और विशेष तौर this is a this is a Sikh majority state और this is agrarian economy of Punjab. जो सेंटर वालों से वितकरा जो हमारे साथ, देखिए हमारी दो पहचान थी, एक किसानी थी, एक जवान जवान था। फौज की भर्ती बंद कर दी, किसान को दिया कुछ नहीं, तीन सौ से ज्यादा इंजर्ड हमारा किसान हरियाणा की सरकार ने कई शहीद कर दिए और कई अभी पीछे ही लगातार दस दिन की फायरिंग में तीन सौ से ज्यादा गंभीर जख्मी पड़ा हुआ है। Akali Dal I I am hundred percent sure अगर थोड़ा सा भी पॉलिटिकल इंटेलेक्ट होगा सर सुखबीर सिंह बादल में, ये ऐसी पॉलिटिकल हाराकरी नहीं करेंगे। अगर इन्होंने बीजेपी के साथ, हम welcome करेंगे अगर ये काम करेंगे, क्योंकि इनकी होंद खत्म हो जाएगी और सारा इनका वोट हमें ट्रांसफर हो जाएगा। मैं तो welcome करूंगा, जल्दी में करें।
पर वोट देखिए, पर देखिए आपने कहा बाजवा जी कि ये नरेंद्र मोदी सरकार केंद्र सरकार के खिलाफ इस बार वोट पड़ना है, तो वो वोट तो बटेगा ना, aam aadmi party इधर, Congress इधर, आप दोनों में बटेगा वोट, तो फायदा किसको होगा बताइए?
इनके लिए तो माइन बिछा रखी है बीजेपी ने। मेरी एक पहले मेरी बात आप मेरी मे, मेरी आप बात सुनो, मेरी एक हाँ पंजाब में भैया एक मेरी बात हमारी मेरी मेरी एक बात सुन लीजिए, बिल्कुल नहीं बटेगा। आप पंजाब के वोटर को क्या समझते हो कि पॉलिटिकली इमेच्योर है, उसको समझ नहीं है? सारा वोट पंजाब का एक तरफ देखो, इसमें बहुत वी 65% पंजाब का वोटर सिख है। We have a large concentration of Christians, we have a large concentration of Muslim voters, we have a large concentration of Dalit, backward class और, और जो सेकुलर हिंदू वोटर है हमारा, ये सारा वोटर मोदी साहब सारे देश को भरमा सकते हैं मगर पंजाब को नहीं। दो दफा ये हुआ, तीसरी दफा फिर होगा और इस दफा इससे भी डिसाइसिव मार्जिन से बीजेपी हारेगी। मेरी बात एक नोट कर लीजिए।
कैसी बात कर रहे हैं आप बाजवा जी? आप कह रहे हैं सेक्युलर सिख है, वो बीजेपी को वोट नहीं देगा, देता आया है।
अगर आपको मेरी
गुरदासपुर में बताइए विनोद खन्ना कैसे जीतते थे? सनी देओल वहां से चुनाव जीते या नहीं जीते पंजाब से?
कभी
बीजेपी सीटें जीतती है पंजाब में।
ओ भैया मेरी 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 बात सुनो, मेरी बात सुनो, अब की बात करो। मैं अब की आज की हालात बता रहा हूं, पिछले पांच साल में क्या हुआ। जो आपने सनी, आप सनी देओल की बात कर रहे हो, सनी देओल जीता था 2019 में, काले कानून मोदी साहब क्या है 2020 में, एक साल लगातार चला पंजाब, पंजाब का संघर्ष दिल्ली के बॉर्डर्स पर। ये मैं अब 19 के बाद की बात कर रहा हूं। सनी देओल 2019 में जीता है, आज है 2024। आज पंजाब के हालात आगे से बिगड़ चुके हैं। नहीं तो आप समझते हो अकाली दल तो कब की इनके साथ जाकर पॉलिटिकल जफ्फी डाल लेता जी, इनको हक कर लेता।
ओके ओके बाजवा जी, ओके,
अकाली दल को भी पता है, अकाली दल एग्जैक्टली। अच्छा और हाँ जी,
हाँ हाँ बाजवा जी, आप लड़ेंगे क्या चुनाव गुरदासपुर से?
मेरी एक बात सुनिए, कोई किस मेरी बात, मेरी बेनती है, मेरी मेरी गुजार, मेरी सुनिए, अगर पार्टी हाईकमांड कहेगी मैं लड़ूंगा जी।
आप लड़ेंगे क्या? क्योंकि आप विनोद खन्ना को हराया था आपने गुरदासपुर में। बहुत बढ़िया,
पार्टी, अगर पार्टी हाईकमांड चाहेगी तो definitely I will.
हाँ।
Do you think we are going to run away?
और आपने सुना होगा BJP से क्रिकेटर युवराज सिंह का नाम चल रहा है गुरदासपुर से। आप तैयार हैं इस मुकाबले के लिए?
ओ भाई, मैं कहता हूं युवराज के डैडी भी आ जाए तभी भी मैं तैयार हूं। हाँ,
<laughs> अरे युवराज सिंह बहुत पॉपुलर क्रिकेटर रहे हैं बाजवा जी, आप हल्के में ले रहे हैं उनको।
युवराज तो बच्चा है हमारा यार, आप फिक्र मत कीजिए, आप हमें जानते नहीं ना जी। पंजाब जो है, पंजाब पुराने लीडर्स के दम पर चलता है, नौजवान बच्चों के दम पर नहीं चलता। अगर युवराज सिंह आएगा मैं welcome करूंगा।
आप चैलेंज कर रहे हैं युवराज को बाजवा जी कि बीजेपी लाए युवराज को और देख लेंगे, हो जाए दो दो हाथ।
मैं कहता हूं जी हंड्रेड परसेंट, हाँ आप लाओ। मैं तो कह रहा हूं सीनियर युवराज जी को लाओ, आप युवराज जी की बात कर रहे हो, सीनियर को लाओ, योगराज सिंह को लाओ।
पर गुरदास
युवराज सिंह की तो बात की बात है, योगराज सिंह को लाओ।
पर पर देखिए बाजवा जी, आप कितना भी कहिए, हल्के में लीजिए, लेकिन चार बार विनोद खन्ना बताइए जीते या नहीं जीते, सनी देओल जीते या नहीं जीते। बीजेपी सितारों को उतारती है और सीट निकालती है।
मेरी मेरी आप भाई साहब मे, मेरी मेरी बहस पंजाब के मैं मैं, मैं तो आप फिक्र मत कीजिए, इस दफा कोई सितारा उतारा इन्होंने, वो सितारा डूब कर जाएगा पंजाब में से। एक मेरी बात सुन लीजिए, हर दफा सितारा चमकता नहीं है, सितारे डूबते भी हैं। इस दफा भेजो, अगर ना डूबेगा मुझे पकड़ लेना। आप पांच पांच जून के बाद मेरे से इंटरव्यू कर लेना।
अच्छा ठीक है,
इनको मेरा ओपन चैलेंज है, भेजो इस दफा किसी सितारे को, अगर ना ना डूब कर भेजेंगे आप कह देना।
ठीक है, ओके ओके। और आपका सितारा क्यों डूब गया? इतना बड़ा सितारा, आपका इतना बड़ा सितारा नवजोत सिंह सिद्धू क्यों डूब गया?
मेरा ओपन चैलेंज है, इनको कहो भेजो एक दफा। फिर कौन सा जी?
आईपीएल में कमेंट्री करने चले गए चुनाव के बीच में वो।
कोई ओ भैया, वह देखिए नवजोत सिंह सिद्धू जी की पर्सनल अपनी एक फैसला है, उनका निजी फैसले पर मैं टिप्पणी नहीं कर सकता, ना मैं करना चाहूंगा, वो उनका पर्सनल फैसला है। You leave it to sir Navjot Singh is a very sensible and a senior person. अगर उन्होंने कोई फैसला लिया है अपने करियर के लिए, अपने फ्यूचर के लिए, अपनी फैमिली के लिए, तो we leave it to him. हम क्यों टिप्पणी करेंगे उस बात पर? आप कल को क्या फैसला लेते हो, आप हिंदुस्तान छोड़कर अमेरिका चले जाते हो आप, हाँ, तो आप पर मैं कैसे टिप्पणी करूंगा
कमाल। नहीं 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 नहीं, एक सेकंड, नहीं नहीं, एक सेकंड, नहीं नहीं बाजवा जी, नहीं नहीं नहीं, आप देखिए, नहीं, आप आप इस सवाल से बचिए मत, क्योंकि नवजोत सिंह सिद्धू पंजाब Congress के अध्यक्ष रहे और मेजर बड़ा चेहरा रहे वो पार्टी का, और हमेशा खरी खरी अपने मन की बात कहते आए हैं। वो मंत्री भी रहे पंजाब की सरकार में।
भैया जी? गोयल साहब, गोयल साहब मेरी बेनती, हमारे छोटे भाई हैं, आ, ना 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 बीच चुनाव कहीं ना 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 ना, ये बिल्कुल ना ना, उन्होंने बाकायदा तौर ये क्लैरिटी से पार्टी हाई कमांड को भी कहा है कि जब मेरी ज़रूरत होगी आप मुझे बुलाना, मैं तत्पर पार्टी के लिए खड़ा रहूंगा, जहां भी आप भेजना चाहोगे।
अब अगर ऐसे में बीच चुनाव वो चुनाव छोड़कर और आईपीएल में चले गए, आप तो नेता प्रतिपक्ष हैं।
Is already offered his services, को परमानेंट थोड़ा चले गए हैं वहां। अगर कोई पर्सनलाइज्ड अपने फैमिली की बेहतरी के लिए अपने करियर को कोई चूज कर रहा है, ये यू आर वेरी अनफेयर। ये सनी देओल रहा के वहाँ अपना काम नहीं करता रहा, मूवीज नहीं बनाता रहा जी। Sunny Deol was doing his own, he remained MP, still was doing his own movies.
अब लेकिन बाजवा जी, बाजवा जी एक सेकंड, बाजवा जी मैं बताता हूं, क्योंकि बीजेपी देखिए अपने सारे बड़े चेहरों को चुनावी मैदान में उतारेगी।
अगर नवजोत जी ने कोई फैसला लिया है तो what does it matter? हाँ जी, हाँ जी
आपको नहीं लगता कि आपको भी अपने सारे बड़े चेहरों को उतारना चाहिए, सिद्धू जी को भी चुनाव लड़ना चाहिए?
भाई साहब, ये इंटरव्यू आप सीईसी की मीटिंग कर रहे हो कि मेरे से इंटरव्यू कर रहे हो, ये बताया। ये Congress की इलेक्शन कमेटी की मीटिंग है क्या मेरे से इंटरव्यू कर रहे हो आप, मुझे बताएं जी। ये बात आप उनसे बात कीजिए, मैंने तो आपको बता दी, हमें किसी से लड़ा लो, ये भगवंत से लड़ाना मैंने उसको कहा था चल तू लड़ पार्लियामेंट में, तेरे सामने लड़ता हूँ, जहां भी चाहेगा मैं लड़ने को तैयार हूं।
हाँ ओके।
आप बाकियों की बात छोड़ो, बाकी बाद में कर लेंगे।
आप भगवंत मान को चैलेंज कर रहे हैं, कौन सी सीट से चैलेंज कर रहे हैं बताइए?
आपने मे, मेरा मेरा ओपन चैलेंज है भगवंत को, असेंबली में भी किया। उसने मुझे कहा था आप मेरे खिलाफ खड़े हो गए, मैंने कहा अगर बाप का बेटा है तो जरूर खड़ा हूंगा, कर ऐलान, चीफ मिनिस्ट्री छोड़, मैं सीएलपी छोड़ता हूं, आ जिस सीट से आएगा मैं वहां से खड़ा हूंगा। जवानों वाली बात करो ना, आप बच्चों को हमारे सामने लेकर आ रहे हो। हाँ हाँ जी,
लेकिन बाजवा जी, लेकिन मुझे लगता है कि आप अभी भी 2019 का उदाहरण देते हैं, एग्जाम्पल देते हैं।
भगवंत को कहो कि उसने चैलेंज किया, आजा। हाँ
उसके बाद असेंबली इलेक्शन में aam aadmi party ने धूल चटाई है आपको, और मैं धूल चटाई है शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि चटाई है।
नहीं, उन्नीस का नहीं भैया, आप छोड़ दीजिए। नहीं नहीं नहीं, ओ मेरी बात सुन लीजिए भाई, ऐसी धूलें तो बीजेपी को कई दफ़ा उन्होंने चटा दी, कभी हमने पचहत्तर साल में पचास साल तो हम ही धूल चटाते रहे हैं इसको बीजेपी को।
हाँ। हाँ,
क्या हो गया अगर आ ही गए हैं गलती से, ये आ ही गए। एक टाइम ऐसा था 84 में दो एमपी रह गए थे बीजेपी के, Congress के तो कभी दो तक पहुंचे नहीं। तो छोड़ो इन बातों को, ये तो चलता रहता है। आप मेरे से बात करो जो करनी है, आप किसका क्या होगा क्या नहीं होगा, हम पंजाब की बात करें, मैं पंजाब में दायरे में रहकर बात करना चाहता हूं।
ओके, तो आपका दावा यह है, ओके, आपका दावा यह है पंजाब में Congress पार्टी सारी सीटें जीतेगी।
हाँ नहीं, मैं ये नहीं कहता सारी सीटें जीतेंगे, मेजॉरिटी सीट्स हम जीतेंगे। मैंने कभी नहीं कहा सारी जीतेंगे, majority.
Okay.
We won eight last time, we will win more than eight this time, this is what I am saying. एक आधी सीट तो सभी पार्टी एक एक दो दो तो लेगी ना जी, तेरह सीट है।
ओके, ठीक है।
हाँ जी
कैप्टन अमरिंदर सिंह के बीजेपी में जाने के बाद भी आपको लगता है बीजेपी अपना खाता वहां नहीं खोल पाएगी पंजाब में?
भैया, कैप्टन अमरिंदर सिंह उन्नीस में लड़े, इलेक्शन लड़े, अपनी जुबान जब्त होगी अमरिंदर सिंह की। आप किस खाते किस अमरिंदर सिंह की बात कर रहे हो? अमरिंदर सिंह की बात थी जब तक वो Congress को लीड करता था। वो बीजे बीजेपी, उसने अपनी पार्टी बनाई, बीजेपी के साथ अलायंस में लड़ा 2019 में। जिस शहर को उनके पूर्ववंशों ने एस्टेब्लिश किया था, पटियाला शहर को, वहां उनको एक ऑर्डिनरी कैंडिडेट ने उसकी जुबान जब्त करा दी। <laughs> आप कैसे अमरिंदर अमरिंदर सिंह तब तो खत्म होगी बात जी, वो तो पार्टी के साथ उसकी बात थी।
पर अब पर अब तो उनकी पत्नी प्रनीत कौर भी बीजेपी में आ गई है, वो भी चुनाव लड़ेंगी, आपको लगता है नहीं जीत पाएंगी वो?
मेरे अच्छा चलो ऐसे करते हैं, आप और मेरी शर्त होगी नेशनल टेलीविजन पर, अगर प्रनीत कौर जीत जाए, अगर जीत गई तो मैं खाना खिलाऊंगा, अगर हार गई तो आप खिलाओ।
पक्का?
रहा, जीत ही नहीं सकती, दावे से मैं कह सकता हूं इस टाइम।
<laughs> यह शर्त लगाने को मैं तैयार हूं। <laughs> आपके साथ खाना दोनों सिचुएशन में मुझे मिलेगा।
हाँ, खाने खाने की शर्त होगी आपसे, क्योंकि ज, ज, हाँ, जर्नलिस्टों के साथ बड़ी शर्त नहीं लगानी चाहिए, इतनी बहुत है। ये तीसरे नंबर पर है इस time, Preneet Kaur today is placed at number three.
Third, okay,
हाँ हाँ।
और आपकी और भगवंत मान की टक्कर हो गई।
और हो सकता है जैसे हालात बन रहे हैं पंजाब के, शीप भगवान, मैंने ओपन चैलेंज आपके जरिए कर दिया, आप पहुंचा दो उस तक जी,
हाँ ठीक है, और वो टक्कर हो गई तो कितने लाख वोटों से आप जीतने का दावा कर रहे हैं, आप और भगवंत मान?
आप उसको मेरा चैलेंज पहुंचा दो। नहीं, मैं, मैं कुछ नहीं, नहीं मेरी बात सुनो, वो फैसला टाइटैनिक लड़ाई होगी और भगवान के हाथ में हम छोड़ेंगे। अब फिर पंजाब के लोगों को फतवा देने दो, आओ, मेरा ओपन चैलेंज, भगवंत जिस सीट से लड़ेगा मैं उसके खिलाफ जाऊंगा, और फिर फैसला तो लोगों के हाथ में है।
ओके, क्या आप ये भी कह रहे हैं Partap Singh Bajwa कि पंजाब में ना नरेंद्र मोदी का कोई प्रभाव असर है और ना ही अरविंद केजरीवाल का कोई असर है?
दोनों देखिए, मोदी साहब का असर लिमिटेड है, आप समझते हो मैं क्या कहना चाहता हूं, इससे ज्यादा नहीं मैं कहना चाहूंगा। He has a limited influence in Punjab, और अरविंद केजरीवाल साहब को समझ आ चुकी है कि ये एबरेशन थी and we have lost ground, that's why उन्होंने अब सारी कंपेन, कंपेन का जिम्मेवार भगवंत मान को कह दिया कि जीतेगा फिर भी इसको सेहरा जाएगा, हारेगा फिर भी जाएगा।
हम्म
नहीं तो केजरीवाल किसी से शेयर नहीं करता कभी। अगर जीता होता तो सारा, सारे का सारा सेहरा केजरीवाल साहब अपने पर लेते। उनको पता है, इसीलिए वो कह गए जीत का सेहरा भी इसका, हार का सेहरा भी भगवंत मान का। He exactly knows they are losing ground. BJP is desperate today to tie up with the Akali Dal, क्योंकि इनको किसी गांव में बीजेपी का बूथ नहीं लग सकता अगर अकाली दल के साथ इनका अलायंस नहीं होगा।
अच्छा ठीक है,
आपकी दोनों बातों का खुद ही आपको मैंने जवाब दे दिया।
ठीक है, ओके। बाजवा जी चलिए, आपने जो कहा पंजाब में बीजेपी नहीं जीतेगी, चलिए ठीक है मैं मान लेता हूं पंजाब में बीजेपी नहीं जीतेगी क्योंकि पुराना रिकॉर्ड भी बीजेपी का पंजाब में बहुत अच्छा नहीं है। लेकिन प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं 370 बीजेपी देश में अपने दम पर लाएगी और 400 एनडीए पार इस बार होगा, 400। तो पंजाब ना भी जीते हैं, बाकी देश से तो वो जीत रहे हैं ना।
गोयल साहब, देखो गोयल साहब, मेरी गुजारिश आप सुनिए, मैं तो अकेला पंजाब तक अपने आप को सीमित रखता हूं। नेशनल लेवल में क्या होगा क्या नहीं होगा, कोई independence of media, independence of press कुछ हो, ब्लर्ड इमेज है सभी की, घुमाकर आप इतनी चीजें दिखाते रहते हो, किसी को पता ही नहीं कि इधर बनना क्या है। ये इंडिया शाइनिंग करते करते बाहर बैठ गए थे दस साल के लिए। हालात ऐसे बनेंगे, you could be in for a major surprise in India. मगर मैं अपने आप को पंजाब तक ही सीमित रखना चाहूंगा। आपने जो मेरे से बात करनी पंजाब तक ही सीमित रखें जी आप। हाँ
अच्छा, राहुल गांधी का कितना असर है बाजवा जी पंजाब में?
देखो, अगर Congress जीतती है, अगर Congress जीतती है तो राहुल गांधी की अच्छी इमेज है पंजाबियों के दिल में। अगर वो उनकी इमेज एक अच्छी है इसीलिए वोट डलती है जी। अगर लीडर की इमेज ही ना अच्छी हो तो वोट कैसे डलेगी जी? People have they have a good feel factor about him.
Rahul Gandhi प्रधानमंत्री बन सकते हैं क्या बाजवा जी 2024 के चुनाव के बाद 4 जून को जब नतीजे आएंगे?
भैया ऐसा है, मे, मेरी एक गुजारिश ये है, आप देखिए ना तो उनका तजर्बा कम है, ना उनकी क्वालिफिकेशन कम है, किसी हिसाब से वो कम नहीं है। ये तो लोग मौका देंगे तो why can't he become, he is capable enough. He is been a member of parliament since 2004, अब 20 साल हो गए हैं। He has transmigrated throughout India, Kashmir से कन्याकुमारी से कश्मीर तक। अब देखिए 6000 किलोमीटर, फिर मेरा ख्याल इनसे ज़्यादा कोई हिंदुस्तानी प्रेजेंट पॉलिटिशियन की बात करता हूं जिसने इतनी स्टेट्स और इतने हज़ारों लाखों लोगों को पैदल भी मिले, गाड़ियों पर भी मिले, तो इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है? ये तो मौका देने, देखो मौका देते हैं भगवान। अगर आप सोचें कि कोई अपने आप में ही अपने आप मौका आ जाता है, ये तो ठीक है। For the last 10 years BJP is been in power, 10 साल साहब मनमोहन सिंह भी रहे हैं। There is nothing very great about it. For 50 years, Congress was there. Pandit Jawaharlal Nehru was there for uh, 15 years. Mrs. Gandhi was there for a long time. Rajiv Gandhi had taken 407 seats. ये तो 400 की अब की बात कर रहे हैं, वो तो 407 सीटें ले गए थे 1984 में। कोई ऐसी कोई ऐसी अचंभे वाली बात नहीं है। There is nothing great, ऐसी नहीं है कि ऐसा कभी हुआ ही नहीं कि जो ये कर रहे हैं।
okay, हाँ, अच्छा बाजवा जी, राहुल गांधी वायनाड से तो अपनी उम्मीदवारी का ऐलान कर चुके हैं, हाँ, एक सीट से उनका नाम आ चुका है, लेकिन अमेठी पर सस्पेंस बना हुआ है, वहां से लड़ेंगे या नहीं लड़ेंगे।
हाँ जी, कोई अचंभे वाली बात नहीं, होता रहता है भाई, अप्स एंड डाउन्स तो चलते रहते। हाँ जी,
आपको लगता है कि उन्हें पंजाब से भी दूसरा चुनाव अपनी दूसरी सीट के तौर पर पंजाब से लड़ना चाहिए? आपको लगता है ऐसा?
नहीं बिल्कुल नहीं, नहीं नहीं, देखो ये फैसले हैं उनके अपने, उनके फैसले हैं, इन बातों में हम मदाखलत नहीं करेंगे। मैं तो अकेला पंजाब तक ही अपनी बात रखूंगा।
ओके
सेंटर का कोई लीडर लड़ना चाहेगा then is most welcome. अगर लड़ना चाहेंगे तो इससे और अच्छी खुशी की बात क्या होगी? अगर पंजाब से if he wants to contest from Punjab, why not?
Okay,
अगर मोदी साहब गुजरात के अलावा यूपी में जा सकते हैं तो even Rahul Gandhi along with Kerala can go to either UP और he is most welcome in Punjab.
ठीक है,
Punjab बिल्कुल will give open arm, उनको welcome करेगा जी पंजाब में अगर if he wants to come.
Okay.
हाँ जी,
और Congress पार्टी पूरे देश में कितनी सीटें इस बार जीत लेगी? जैसे आपने कहा ना कि पंजाब में 8 से बढ़ेंगी हमारी सीटें, तो क्या पूरे देश में भी आंकड़ा बढ़ेगा Congress का?
देखो मैं मेरी एक मेरी गुजारिश आप सुनिए, मेरी गुजारिश, जहां आप मुझे घुमा पर कर लेकर जाना चाहते हो, 45 साल का मैं सियासत में, आप समझ रहे हो जी। और, और दंगल मैंने फ्री स्टाइल भी लड़े हैं और अखाड़े में भी लड़े हुए हैं। जहां आप मुझे घुमाकर लेना चाहते हो वहां मैं आने वाला नहीं हूँ। मैं अपने आप को महदूद रखूंगा पंजाब तक।
ओके,
हाँ हाँ, मैं इंडिया फ्री स्टाइल रेसलिंग में नहीं जाऊंगा, मैं बस अखाड़े तक ही, अपने अखाड़े तक ही महदूद रहूंगा। वहां से जो मर्जी सवाल मेरे से आप करते रहिए।
अच्छा ठीक है, तो चलिए फिर मुझे ये बताइए, aam aadmi party के साथ आपका क्या रिश्ता है?
हाँ जी,
दिल्ली में तो आप उनके साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं, पंजाब में आप उनके खिलाफ चुनाव लड़ रहे हैं। दिल्ली में कुछ बोलेंगे नहीं एक दूसरे के खिलाफ, पंजाब में आप उनकी सरकार को कटघरे में खड़ा करते हैं।
देख, हाँ, मे, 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 मेरी हाँ, नहीं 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 नहीं, मेरी आप मेरी एक बात सुनिए। मैंने क्या दलील पेश की थी ऊपर? ये ठीक था, बहुत प्रेशर था हमारे पर कि मोदी साहब का जगरनॉट रोकना है, उनका रथ रोकना है, मगर मैंने उनको कहा था कि एक बात सुन लीजिए, आपकी प्रिंसिपल ऑपोजिशन Congress, अगर हम और आप इकट्ठे हो जाएंगे, जो एंटी इनकम्बेंसी वोट है 2 साल का, वो तो ऑब्वियसली फिर चला जाएगा दूसरी तरफ जी। तो हम अपनी दुकान क्यों भाई बंद करें? हाँ, हम अपनी आइडेंटिटी क्यों बंद करें? आप मल्टीनेशनल्स की बात कई दफा देखते हो, कोई इंडियन कोई बड़ा इंडस्ट्रियलिस्ट है, वो अपनी फैक्ट्री भेज देता है, उसको 200 करोड़ खर्चा होता है, 400 मिल जाता है, मगर वो हमेशा इंडस्ट्रियलिस्टों की लिस्ट से निकल जाता है क्योंकि कारोबार बेच दिया। हमने अपनी दुकान थोड़ा बंद कर देनी है आप, आप आपके मिलन के साथ।
बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया मुझे आपसे बातचीत करने में Partap Singh Bajwa. Thank you so much news 24 पर आने के लिए।